नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। आईपीएल 2025 से पहले लगातार हर टीम के अपडेट आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं। फटाफट हमारी कोशिश ये रहती है कि आप लोगों को खबर बताएं और खबर के अंदर का पहलू बताएं, ताकि आपको समझ में आए कि भाई साहब ये फैसला क्यों लिया जा रहा है, ये कदम उठाया क्यों जा रहा है। अब बहुत बड़ी खबर सामने आई है लखनऊ सुपर जायंट्स के हवाले से। हालांकि एक खबर पहले भी थी कि केएल राहुल लखनऊ छोड़कर जा रहे हैं, आरसीबी में जा रहे हैं। उसके पीछे की वजह आपको पता ही होगा, 2024 में आ, किस तरीके से आ, लखनऊ के मालिक के साथ उनकी बहस देखने को मिली थी। उस वक्त यह चर्चा चलने लगी थी कि राहुल अब लखनऊ में नहीं रहेंगे। अब आने वाला वक्त बताएगा कि राहुल को लखनऊ रिटेन करेगी नहीं करेगी, या राहुल रहना चाहते हैं कि नहीं रहना चाहते हैं। लेकिन अब एक और बड़ा फैसला होने वाला है। एक और बड़ा फैसला यह होने वाला है कि लखनऊ बात कर रही है जहीर खान से। अब जहीर खान से जिस किरदार के लिए बात कर रही है वो बड़ा अहम है, वो किरदार है मेंटोर। और आपको याद होगा कि लखनऊ के मेंटोर रहे हैं गौतम गंभीर। शुरुआत के 2022 की बात करिए, 2023 की बात करें, दो साल लखनऊ के मेंटोर के तौर पर गौतम गंभीर है। दोनों साल लखनऊ ने क्वालिफाई भी किया था सुपर फोर में, हालांकि खिताब नहीं जीत पाई थी, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस लखनऊ का रहा था। 2024 में आ, गंभीर भी किसी मन, मन ऐसा माना जाता है कि मनमुटाव के चलते गंभीर भी निकल गए लखनऊ से। गंभीर ने जो शर्त रखी थी वो शर्त मानी नहीं गई और गंभीर भी लखनऊ को छोड़कर केकेआर में आ गए। और लखनऊ का फिर हाल क्या हुआ वो सबने देखा, क्वालिफाई नहीं कर पाई, जबकि केकेआर चैंपियन बन गई। अब एक बहुत बड़ा कदम उठाया जा रहा है लखनऊ की तरफ से, वो ये कि लखनऊ की टीम ने जहीर खान से बातचीत की है आ, कि भाई साहब आइए, हमारे मेंटोर बन जाइए, हमारी टीम को बेहतर तरीके से बनाइए, खिलाइए और उसको चैंपियन बनाइए। अब यहां पर जैसे लखनऊ ने जहीर खान से बात की, इसको जोड़ा जाने लगा, सोशल मीडिया पर चर्चा चलने लगी कि भाई साहब लखनऊ की टीम तो गंभीर से बदला लेना चाहती है। अब वो बदला किस तरीके का लेना चाहती है, यह बड़ा अहम बात है। दरअसल आपको पता होगा, अभिषेक मेरे साथ मौजूद है, अभिषेक से चर्चा करूंगा। आपको पता होगा इस वक्त गौतम गंभीर जो है वो टीम इंडिया में हेड कोच बने हैं। उस वक्त बीसीसीआई ने गंभीर से बोला था कि भाई साहब आप सब कुछ अपने मन मुताबिक कर लीजिए, लेकिन एक आ, मतलब काम करिए कि सारे खिलाड़ी जो होने, मतलब जो कोचिंग स्टाफ होना चाहिए भारतीय होना चाहिए। इसीलिए गंभीर से कहा गया था कि को गेंदबाजी कोच के तौर पर आप जहीर खान को ले लो, लेकिन गंभीर ने अपनी जिद रखी और गंभीर मॉर्नी मॉर्कल को गेंदबाजी कोच बनवाकर माने। उसके बाद में सोशल मीडिया पर यह कहा जाने लगा कि भाई साहब जहीर खान क्यों नहीं, जहीर खान तो अच्छे गेंदबाज भी हैं, भारतीय भी हैं, अच्छी तरीके से बता भी सकते थे, गौतम गंभीर के साथ खेले भी हैं, चैंपियन खिलाड़ी भी हैं।
जी।
तो अब ये सोशल मीडिया पर यह जोड़ा जाने लगा है, इस तरीके की चर्चा चलने लगी है कि गंभीर ने जहीर खान का वहां अपमान किया, अब लखनऊ उनको सम्मान देना चाहती है अपनी टीम के साथ जोड़कर। अभिषेक,
तो ये तो यानी जहीर खान का टीम इंडिया में नहीं लेने का फैसला गौतम गंभीर का तो हो सकता है शायद वो पसंद ना कर रहे हो, वहां मॉर्नी मॉर्कल को जहीर के मुकाबले वो ज्यादा बेटर समझ रहे थे।
हाँ,
तो कहीं ना कहीं ये देखें कि अब लखनऊ की फ्रेंचाइजी वापस अपने टीम का मेंटोर बनाकर जहीर खान को सम्मान दे रही हो, जिसकी इस वक्त जो है लखनऊ को तलाश भी थी एक अच्छे मेंटोर की।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
गंभीर के जाने के बाद क्या हुआ लखनऊ का हम सबने देखा।
हम्म। हम्म।
टीम का परफॉर्मेंस तो डाउन रहा ही रहा, साथ में कप्तान मालिक के बीच नोकझोंक चल रही है, बकझक हो रहा है।
हम्म। हम्म।
इसके बाद गंभीर वहां जाते हैं, केकेआर में जाकर चैंपियन बनवा देते हैं टीम को।
हम्म।
तो जो इस वक्त जो चल रहा था, जो बात भी रखी गई थी कि जहीर खान में क्या बुराई है, अगर टीम इंडिया का बॉलिंग कोच ही जहीर खान को बना दिया जाता, क्या बुराई थी?
हाँ बात तो कुछ नहीं है। हम्म।
जहीर खान भी काफी परिपक्व और अच्छे गेंदबाज रहे हैं।
नहीं, वैसे बीसीसीआई की वो बात गलत भी नहीं थी कि भाई साहब हम चाहते हैं कि सारे खिलाड़ी जो हमारी टीम के साथ जुड़े भारतीय हों, ये बात गलत भी नहीं है।
हम्म हम्म हाँ।
भाई विदेशियों को क्यों पैसा देना, अपने खिलाड़ियों को पैसा दे दो ना, हम बाहर के आदमियों को पैसा क्यों दें?
बिल्कुल।
भाई गेंदबाजी कोच के तौर पर सैलरी।
और जब हमारे पास हैं इस लेवल के, इस कद के कोच मेंटोर खिलाड़ी रहे हैं, जहीर खान में क्या कमी?
हाँ हाँ
मॉर्नी मोर्कल और जहीर खान की अगर हम तुलना करें, मैं कोई खास डिफरेंस तो देख नहीं रहा हूं दोनों में, और वो आपके इंडियन भी है, तो एक भारतीय एक भारतीय खिलाड़ी को ज्यादा समझेगा वनस्पत जो है, अगर कोई विदेशी कोच को हम लाते हैं तो।
हम्म बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, भारतीय खिलाड़ियों को भी समझने में फायदा होगा।
हाँ।
भाई जैसे आप रोहित शर्मा कप्तान है, सूर्य कुमार यादव है, जसप्रीत बुमराह, ये जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, ये तमाम खिलाड़ी जहीर खान के साथ ज्यादा फ्रेंडली हैं, क्योंकि वो मुंबई के साथ भी रहे हैं, टीम इंडिया में भी उनके साथ खेले हैं, तो एक फ्रेंडली माहौल होता अगर जहीर खान जाते वहां पर मोर्नी मोर्कल की जगह।
जी जी बिल्कुल। फ्रेंडली माहौल भी होता है आपका। हाँ।
अब मोर्नी मोर्कल को पता नहीं क्या बोलेंगे, आधे खिलाड़ी तो समझ ही नहीं पाएंगे उनकी बात को।
आपके गेंदबाज के साथ सही में एक जो बॉन्डिंग होता है, अगर कोई इंडियन है और बहुत टाइम दोनों जो इस वक्त मुंबई के भी जो खिलाड़ी रहे या फिर टीम इंडिया के भी जो खिलाड़ी, आप देखिए जहीर खान के साथ ये लोग हमेशा कहीं ना कहीं किसी तरीके से साथ में रहते हैं, जुड़े रहते हैं जहीर के साथ।
<laughs> हाँ। जुड़े रहे, हाँ। तो बिल्कुल ये थोड़ा फैसला जो था टीम इंडिया का गेंदबाजी कोच ना बनवाना, ये थोड़ा सा विवादित जरूर था।
जी
हालांकि इसके पीछे कई तरीके की चर्चाएं अभिषेक हुई।
हम्म हम्म
ये भी कहा जाने लगा कि गंभीर नहीं चाहते कि कोई भारतीय उस कद का खिलाड़ी टीम में आए ताकि उनकी कम कदर कम ना हो जाए, ऐसी भी बातें कही जाने लगी, क्योंकि भाई साहब जहीर खान तो उसी कद के खिलाड़ी हैं, टीम इंडिया में वो तो चैंपियन खिलाड़ी हैं।
जी।
अब जहीर गौतम गंभीर बोलते बोलते कि जहीर खान वहां वहां जाना, वहां बैठ, अब जहीर खान तो वहां नहीं बैठते, भैया मैं क्यों बैठूं?
दोनों एक ही कद के खिलाड़ी थे, पसंद नहीं करते इसलिए।
हाँ, जहीर खान तो उनकी बात नहीं मानते, अब भैया मोर्नी मोर्कल तो मान लेंगे, तो वो तो विदेशी है। तो ये भी चीजें कही जा रही थी कि गंभीर नहीं चाहते कि ऐसा कोई कद का खिलाड़ी आए।
हम्म बहरहाल जैसे भी हो लखनऊ की टीम का भला होने वाला है।
हाँ।
अगर जहीर मेंटोर बनते हैं, बतौर मेंटोर आते हैं, तो इतना तो भरोसा कर सकता है।
हम्म।
और लखनऊ के पास आप देखिए ऐसे गेंदबाज भी है, ऐसे खिलाड़ी भी जहीर जिनके पीछे काम करके अच्छा परफॉर्मेंस उनसे निकलवा सकते हैं।
हम्म।
तो जहीर खान में काबिलियत है।
हम्म।
और लखनऊ की मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो जब गेंदबाजों की स्क्वाड हम देख रहे हैं लखनऊ में, तो वो गेंदबाज हैं जिनके पीछे जहीर अच्छा काम अगर थोड़ा बहुत भी कर दे तो वो परफॉर्मेंस करके आपको देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, वो परफॉर्मेंस करके देंगे। तो जाहिर तौर पर जहीर खान को जो लेने का फैसला है, ये कहीं ना कहीं लखनऊ सुपर जायंट्स आगे की सोच रही है।
हम्म
लखनऊ इस फैसले से एक संकेत और मिल रहा है अभिषेक, इस फैसले से यह भी संकेत मिल रहा है कि लखनऊ चाहती है कि जो गलतियां वो कर चुके हैं उनको सुधारे।
हम्म
गंभीर को निकाल कर जो गलतियां उसने की हैं, राहुल के साथ मतभेद करके जो गलतियां उसने की हैं, उन गलतियों को सुधारा जाए।
हम्म हम्म हम्म
ये ये लखनऊ भी चाहती है जहीर खान जैसे स्टेटस वाले खिलाड़ी को अगर आप अपना मेंटोर बना रहे हो, क्योंकि जहीर खान मुंबई को लीड कर चुके हैं, जहीर खान मुंबई के साथ जुड़े रहे, कई साल तक जुड़े रहे।
हम्म। और हम सब जानते हैं जहीर का बाकी खिलाड़ियों के साथ बॉन्डिंग कैसा रहा है, वो कहीं ना कहीं आप देखेंगे बाकी खिलाड़ियों के साथ जो है मिलनसार व्यक्ति है जहीर खान, तो टीम को एक यूनिटी के साथ इकट्ठा जोड़े रख सकते हैं और शायद इसलिए भी लखनऊ जहीर के पीछे गई है, क्योंकि जहीर में वो काबिलियत है, आपकी टीम को टूटने से वो बचाएंगे।
हम्म हाँ। हम्म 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 बिल्कुल टूटने से बचाएंगे। ये जाहिर तौर पर एक बहुत बड़ा फैसला लखनऊ का है जहीर खान को लेने का। हालांकि एक गेंदबाज कितना बड़ा बेहतर मेंटोर बन सकता है ये थोड़ा सा जरूर सवालिया निशान है बल्लेबाज के तौर पर, क्योंकि जहीर खान की अगर मैं बात करूं, अभिषेक जहीर में और गौतम गंभीर में, इन दोनों में अगर मैं तुलनात्मक तरीके से दोनों को कंपेयर करूं,
हम्म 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 हम्म
जहीर खान को और गौतम गंभीर को, देखिए गंभीर नो डाउट दोनों अगर मैं खिलाड़ी के तौर पर देखूं तो दोनों का स्टेटस मुझे बराबर नजर आता है।
हम्म जी
जहीर खान ने भी गेंदबाजी के तौर पर मैच जीता है, गौतम गंभीर ने बल्लेबाजी के तौर पर मैच, हाँ दोनों चैंपियन खिलाड़ी हैं।
दोनों चैंपियन खिलाड़ी है,
लेकिन अगर एक लीडर के तौर पर दोनों को मैं कंपेयर करूं, थोड़ा सा मुझे गंभीर का ज्यादा नजर आता है।
एज ज्यादा है,
हाँ, गंभीर थोड़े लीडर बेहतर है।
नो डाउट।
अगर मैं जहीर खान की बात करूं तो जहीर खान से थोड़ा सा लीडरशिप में गंभीर मुझे बेहतर है।
हम्म बट अगर सोच की देखें, दोनों की पॉजिटिव माइंडसेट है, दोनों पॉजिटिव सोचते हैं, दोनों आगे विजन देखते, दोनों का विजन क्लियर है, फ्यूचर के लिए काम करते, दोनों आगे देखते, तो अगर इन सब चीजों में लगभग लगभग आपको बराबर का कद दिखाई देगा।
हाँ, अग्रेसिव है। हम्म हम्म हम्म
लेकिन इन्होंने जो कहा थोड़ा सा वही एज, अगर लीडरशिप में देखे एज, तो गंभीर के पास थोड़ा सा एज ज्यादा है।
लीडरशिप, हम्म गंभीर के पास है ज्यादा है।
हम्म
इसका शायद फायदा केकेआर को भी हुआ, लखनऊ को भी हुआ, टीम इंडिया को भी हो सकता है, जो जिस तरीके का लीडरशिप क्वालिटी गंभीर के अंदर है। खैर ठीक है, आपका इस फैसले पर क्या कहना है? लखनऊ के गेंदबाजी कोच के तौर पर, सॉरी मेंटोर के तौर पर जिस तरीके से जहीर जुड़ रहे हैं, क्या लखनऊ को फायदा होगा? कमेंट करके बताइएगा। और मतलब टीम इंडिया में जहीर के ना जाने का आपको क्या वजह समझ आती है?
हम्म हम्म ये वजह जानना भी जरूरी है।
गंभीर ने आखिर क्यों रिकमेंड नहीं किया होगा जहीर को, यह भी आप बताइएगा।
तो आपको क्या लगता है, क्या कुछ वजह है? आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जो है या अपना विचार जो है जरूर बताइएगा।
हम्म बिल्कुल, आ, बाकी अपडेट लगातार मिलते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you very much.